नमस्कार, मैं pradyumn tiwari आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। मित्रों, चार ग्रहों की युति का फल जानने के क्रम में आज हम बात करेंगे कि सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र की युति का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी kundli में किसी भी भाव में, किसी भी राशि में सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र एक साथ बैठे हों तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि आपकी kundli में सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र की युति हो, यानी कि किसी भी भाव में, किसी भी राशि में सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र एक साथ बैठे हों तो जातक बुद्धिमान, विद्वान और धनवान होगा। जातक कई विषयों का जानकार होगा। जातक सभी से अच्छा व्यवहार बना करके रखने वाला होगा। जातक सदाचारी होगा, यानी कि अच्छे स्वभाव वाला होगा, सभी के विषय में अच्छा सोचने वाला होगा। जातक किसी बड़े जलाशय का स्वामी होगा, यानी कि किसी तालाब आदि का अथवा कुआं, बावड़ी आदि का स्वामी होगा। यानी आज के समय में हम ये कह सकते हैं कि जातक कोई जलाशय बनवाने वाला होगा। जातक कोई swimming pool, water park, waterfall इस तरह की चीज़ों का स्वामी हो सकता है। जातक बहुत सारे पशुओं को पालने वाला होगा, यानी कि जातक कोई इस तरह के पालतू जानवरों को पालने वाला होगा अथवा गाय, भैंस आदि को पालने वाला होगा, अथवा जातक जल से और पशुओं से बहुत प्रेम करने वाला होगा। यानी कि कुछ लोग होते हैं जिनको पानी में नहाना, स्विमिंग पूल में अथवा किसी नदी में या तालाब में नहाना बहुत अच्छा लगता है, वो जल से प्रेम करते हैं। तो हो सकता है कि जातक भी जल से प्रेम करता हो और जातक पशुओं से भी, यानी कि पालतू जानवरों से बहुत प्रेम करने वाला होगा। जातक पहाड़ों में, वनों में, जंगलों में और पुराने ऐतिहासिक स्थानों में घूमने का शौकीन होगा। जातक राजपूज्य होगा। राजपूज्य यानी आज के समय में हम ऐसा कह सकते हैं कि जातक वरिष्ठ अधिकारियों से अथवा मंत्री आदि से राजनीति में अच्छी पहुंच बनाने वाला होगा। जातक अपने समाज के बड़े लोगों से सम्मानित होगा। जातक समाज के बड़े लोगों के साथ में उठने बैठने वाला होगा। जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाला होगा। जातक किसी से भी मिलेगा अथवा किसी से भी बातचीत करेगा तो सामने वाला व्यक्ति जल्दी से जातक के प्रति अट्रैक्ट हो जाएगा, आकर्षित हो जाएगा। जातक समाज में सम्मानित होगा। जातक गुणवान, यशस्वी होगा। जातक मंत्री आदि से अथवा वरिष्ठ अधिकारियों के द्वारा सम्मानित होगा।
जातक किसी बड़े जलाशय के पास यानी कि किसी नदी अथवा किसी तालाब के पास में रहने वाला होगा अथवा जलीय प्रदेशों में यानी कि जहाँ पर ज़्यादा बारिश होती हो ऐसे प्रदेशों में रहने वाला होगा, अथवा जातक समुद्र के तटीय क्षेत्रों में रहने वाला होगा, अथवा जातक जंगलों में अथवा पर्वतों पहाड़ों वाले शहर में या पहाड़ों वाले क्षेत्र में रहने वाला होगा। जातक सुखी जीवन व्यतीत करेगा। जातक अति कामुक प्रवृत्ति का होगा। जातक भोगी प्रवृत्ति का होगा, यानी कि जीवन के हर क्षण का आनंद लेने वाला होगा और कामुक प्रवृत्ति का भी होगा। जातक अच्छा नेतृत्व करता होगा, यानी कि जातक के अंदर लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होगी। जातक अपने जीवन में लीडर बनेगा भी। हो सकता है कि जातक राजनीति में जाकर के लीडर बने अथवा जातक किसी समाज का अथवा किसी संस्था का नेतृत्व करने वाला होगा, अथवा जातक नौकरी आदि करेगा तो अपने ऑफिस में भी कुछ लोगों का नेतृत्व करने वाला होगा, यानी कि ऐसे लोग टीम लीडर आदि जल्दी बन जाते हैं। जातक यदि अपना बिजनेस करेगा तो उसमें नेतृत्व करेगा। जातक परोपकारी और धार्मिक स्वभाव का होगा, समाज में लोगों की सहायता करने वाला होगा। जातक कई विषयों का जानकार होगा और अपने विषय में यानी कि अपने काम में माहिर होगा। जातक बहुत ही सज्जन और मिलनसार होगा, किसी से भी जल्दी दोस्ती कर लेगा। जातक हमेशा ऊंची सोच रखने वाला होगा, यानी कि हमेशा अच्छी सोच रखेगा और ऊंचा सोचेगा। जातक लोकमान्य कीर्तिवान होगा और जातक सर्वमान्य होगा, यानी कि जातक यदि कोई बात बोलेगा तो उसके ऑफिस में या फिर उसके घर में सभी लोग उसकी बात मानेंगे, जल्दी से कोई उसका विरोध नहीं करेगा। जातक समाज में और अपने कुटुंब में सभी से अच्छा व्यवहार बना करके रखेगा। जातक सबका प्रिय होगा, यानी कि कुछ लोग आपने देखे होंगे जो किसी से भी शत्रुता नहीं करते या फिर कोई भी व्यक्ति उनको अपना शत्रु नहीं मानता, वो सभी के मित्र होते हैं। ऐसा ही जातक भी होगा, वो सबका प्रिय होगा, सबसे अच्छा व्यवहार बना करके रखेगा। जातक धनवान ऐश्वर्यवान होगा और जातक सुखी जीवन जिएगा। मित्रों, किसी भी भाव में तीन शुभग्रह एक साथ बैठे हों तो निश्चित रूप से जातक को राजयोग जैसा फल मिलता है। और यहाँ पर सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र चार ग्रह एक साथ बैठे हैं, जिसमें से कि चंद्र, गुरु और शुक्र तीनों शुभ ग्रह हैं। तो इन तीनों ग्रहों का योग निश्चित रूप से बहुत अच्छा होगा और इनके साथ में सूर्य का योग बहुत ही अच्छा होगा।
इन चार ग्रहों का योग जातक को राजयोग जैसा फल देगा। जातक अपने जीवन में अच्छी सफलता प्राप्त करेगा और सुखी जीवन जिएगा, सुखी रहेगा। मित्रों, आज हमने जाना कि सूर्य, चंद्र, गुरु और शुक्र की युति का क्या फल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपके लिए सहायक होगी। नमस्कार।